नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या। घड़ी में रात के आठ बजकर तीस मिनट हुए और हम हाजिर हो गए अपने वादे के अनुसार आपका अपना खेल कार्यक्रम स्पोर्ट्स कैन लेकर। मैं हूं धर्मेंद्र और आज के हमारे मेहमान हैं वरिष्ठ खेल पत्रकार राकेश राव। राकेश, स्वागत आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया धर्मेंद्र।
राकेश, आज अस्ताना से दोहरी खुशी, एक तरफ जहां ब्रॉन्ज मेडल पहली बार महिला टीम का, दूसरी तरफ भारतीय पुरुष टीम भी सेमीफाइनल में पहुंच गई है।
सेमीफाइनल में तो खैर हम इससे पहले भी पहुंचे हैं, दो बार ब्रोंज मिला है, ये हैट्रिक भी हो हो जाएगा मतलब इसका मेडल का। लेकिन खुशी की बात यह धर्मेंद्र कि इस बार हमारे पास मौका है कि हम फाइनल तक पहुंच जाएं, क्योंकि जापान ऑलरेडी हार चुकी है और हमारी जो नेक्स्ट राउंड जो सेमीफाइनल में जो ओपोनेंट है वो चाइनीज ताइपे है और हम उन्हें हरा सकते हैं।
हम आपके साथ ढेर सारी बात करेंगे इस खबर पर और तमाम खेल खबरों पर भी चर्चा करेंगे। पहले सुर्खियां। अब अस्ताना में एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारत की पुरुष टीम सेमीफाइनल में पहुंची। कल चीनी ताइपे से मुकाबला, महिला टीम ने कांस्य पदक जीता। आईसीसी महिला ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप के ग्रुप ए में भारत श्रीलंका का मुकाबला जारी। दिल्ली में भारत और बांग्लादेश के बीच ट्वेंटी ट्वेंटी मैच की श्रृंखला का दूसरा मैच चल रहा और लक्ष्य सेन और किरण जॉर्ज फिनलैंड में आर्कटिक ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंचे। तो शुरुआत करते हैं टेबल टेनिस से, क्योंकि बहुत ही जबरदस्त प्रदर्शन भारत की महिला और पुरुष दोनों टीमों ने किया है। पुरुष टीम जहां तीसरी बार सेमीफाइनल में पहुंची है, तीसरा ब्रॉन्ज मेडल पक्का किया है, वहीं भारतीय महिला टीम ने पहली बार ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अस्ताना में एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप चल रही है, जैसा हमने आपको बताया। और इस प्रतियोगिता की अगर बात करें तो महिला टीम का ये अब तक के एडिशन में पहला पदक है। सुनते हैं रिपोर्ट।
एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारतीय महिला टीम के पहली बार कांस्य पदक जीतने की प्रसन्नता अभी कम नहीं हुई थी कि पुरुष टीम ने खुशी के इस दौर को दोगुना कर दिया। भारतीय पुरुषों ने स्थानीय दर्शकों के दबाव के बावजूद कमाल का प्रदर्शन करते हुए टीम को कजाकिस्तान पर तीन एक से जीत दिलाकर शान से सेमीफाइनल में कदम रखा। टीम इंडिया को मानव ठक्कर ने शानदार शुरुआत दिलाई और गिरिल गेरासिमेंको के खिलाफ तीन शून्य से जीत हासिल की। इसके बाद हरमीत देसाई अपने प्रतिद्वंदी एलन कुमांग एलिएव से मैच हार गए। इससे क्वार्टर फाइनल का मुकाबला दिलचस्प स्थिति में पहुंच गया। फिर बारी थी बेहद अनुभवी अंचत शरत कमल की। उन्होंने बिना किसी परेशानी के एंडोस केंजीगुलोव को लगातार सेट में तीन शून्य से मात दी। रही कसर हरमीत देसाई ने अपने रिवर्स सिंगल मैच में पूरी कर दी। उन्होंने गिरिल गेरासिमेंको को सांसें रोक देने वाले दिलचस्प मुकाबले में तीन दो से हार स्वीकार करने के लिए मजबूर कर दिया। इस जीत के साथ ही एक मैच शेष रहते भारत का सेमीफाइनल में स्थान पक्का हो गया। टीम ने इस प्रतियोगिता में पिछली बार की तरह इस बार भी कांस्य पदक को पक्का कर लिया है, लेकिन अब उसकी नजर पदक का रंग बेहतर करने पर होगी।
अंतिम चार में भारतीय टीम का सामना चाइनीज ताइपे से होना है। उम्मीद है कि युवा जोश और अनुभव से भरी भारतीय टीम ये बाधा पार करेगी और बेहतर पदक पक्का करेगी। उधर मनिका बत्रा, श्रीजा अकुला, आयहिका मुखर्जी, सुतीर्था मुखर्जी और दिया चिताले की टीम ने इस प्रतियोगिता में पहली बार कांस्य पदक जीतकर इतिहास रच दिया। भारतीय लड़कियों को सेमीफाइनल में जापान से एक तीन की शिकस्त झेलनी पड़ी, लेकिन एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप के अब तक 27 एडिशन में ये पहला मौका है जब महिला टीम को कोई पदक मिला है। इससे पहले भारतीय टीम का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन क्वार्टर फाइनल तक का सफर तय करना था। दोनों टीमों के इस प्रदर्शन ने ये साबित कर दिया है कि लॉस एंजलिस ओलंपिक के लिए भारत की तैयारी सही ट्रैक पर चल रही है। एशिया में टेबल टेनिस का स्तर सबसे बेहतर है। ऐसे में दोनों टीमों का मेडल विनिंग परफॉर्मेंस बेहतर उम्मीदें जगाता है। शायद अगले ओलंपिक्स में टेबल टेनिस भी उन खेलों की लिस्ट में शुमार हो जाए जिसमें भारत के नाम पदक है। Akarshita Singh, sports scan.
Harshita ने अपनी बात जो कही कि जिस तरह का प्रदर्शन एशियाई चैंपियनशिप में दोनों टीमों ने किया है और हमने देखा था कि ओलंपिक में भी बहुत बेहतर प्रदर्शन रहा था, क्या हम ये माने कि जिस ट्रैक पर चल रही है इंडियन टीम उससे अगले ओलंपिक में पदक आ सकता है?
जी। पदक का कहना तो थोड़ा डिफ़िकल्ट है क्योंकि एशियन चैंपियनशिप में ही जब हम पहली पहली बार एक मेडल को सेलिब्रेट कर रहे हैं फिर हम सीधा सीधा ये कहेंगे साहब वर्ल्ड चैम्प अब तो ओलंपिक्स में भी मेडल आएगा, नहीं ये कहना मुश्किल है।
जी। पुरुष टीम भी उसमें शामिल है।
पुरुष टीम है, लेकिन होता क्या है कि आपकी जो पुरुष टीम है वहाँ पे वो टीम ज़्यादा सेटल्ड है। हालांकि रिजल्ट्स लास्ट अगर आप एक साल में देखें तो विमेन ने कमाल का रिजल्ट दिया है, चाहे वो टीम चैंपियनशिप हो, इंडिविजुअल हो, क्योंकि इसी साल हमारी हमारी जो है ना लड़कियों ने, आइका ने और you know Sutirtha ने, श्रीजा ने, इन्होंने वर्ल्ड नंबर वन और टू को हराया हुआ है। इनमें से दो लोगों ने वर्ल्ड नंबर वन और टू को हराया है एक ही दिन।
जी। जी।
मतलब चाइना से हम टू जीरो लीड कर रहे थे टीम चैंपियनशिप में, सोचिए, फिर वहां से चलो वो मैच हम हार गए।
हम्म।
और उसी तरह अगर आप देखें कि अभी एक चीज़ ये हो गई है कि जितनी इज्जत अभी विमेंस टेबल टेनिस की इंडिया में पिछले बारह महीने में जो इंडियंस को मिली है, शायद अभी तक कभी नहीं मिली थी।
हम्म।
मेंस का तो फिर भी थोड़ा बहुत हो जाता था। एशियन चैंपियनशिप की ये जो ये जो परफॉर्मेंस है, कि क्योंकि जैसे कि हमने अभी जैसे रिपोर्ट में सुना कि जो स्तर है एशिया का टेबल टेनिस का जो स्तर होता है एशियन, वो वर्ल्ड वर्ल्ड लेवल का है वो, क्योंकि टॉप टीम्स हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोरिया का हारना या जापान का हारना और हमारा जो हमारी जो हम हम जिस तरह से उभर रहे हैं, और ये लड़कियां भी यंग हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। मेन में भी जो एक कंसिस्टेंसी आई है, शरद कमल के ऊपर पहले बहुत ज़्यादा डिपेंड करते थे, अब वो एक मैच खेलते हैं, एक मैच अपना निकाल लेते हैं या जो भी है, दो मैच या तीन मैच तभी निकल रहे हैं हमारे।
जी।
तो ये एक ओवरऑल जो स्प्रेड है वो बहुत अच्छा है टीम के लिए।
जी बिल्कुल। और अब हमारे पुरुष टीम का मुकाबला चीनी ताइपे से होना है। अगर हम चाइनीज़ ताइपे की बात करें तो वर्ल्ड की जो टॉप टीमें हैं शायद उसमें उसकी गिनती नहीं होती।
उसकी गिनती नहीं होती है। देखिए, इसीलिए उम्मीद ये है कि हमें हम एक अच्छे अच्छे, हमें ड्रॉ एक अच्छा मिल गया क्योंकि हमने जापान को अवॉइड किया, कोरिया को अवॉइड किया, चाइना को अवॉइड किया और इसमें जापान हार गई। नहीं तो जापान हमारे हमारे हाफ़ में होनी चाहिए थी क्योंकि जापान पहले हार गई, अब वो ईरान से खेल रही है फाइव टू एट स्पॉट्स के लिए।
जी।
और हांगकॉन्ग हांगकॉन्ग को हरा के चाइनीज़ ताइपे यहाँ तक आई और हांगकॉन्ग की टीम खासी रीजनेबली ठीक है। चाइनीज़ ताइपे हम लोग अभी श्योर नहीं हो सकते कि हम मैच जीत सकते हैं, लेकिन हाँ किसी एक प्लेयर को अपने दो मैच निकालने पड़ेंगे।
जी, हम अब चलते हैं क्रिकेट की तरफ़। तो क्रिकेट में खबर यह है कि दुबई में आईसीसी महिला ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप के ग्रुप ए में इस समय भारत का मुकाबला श्रीलंका के साथ चल रहा है। भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बारहवें ओवर में एक विकेट पर अंठानवे रन बना लिए हैं। भारतीय टीम ने अब तक ग्रुप में एक मैच जीता है, जबकि एक में उसे पराजय मिली है। न्यूजीलैंड ने भारत को हराया था, जबकि पाकिस्तान के खिलाफ उसे जीत मिली थी। सेमीफाइनल में पहुँचने के लिए भारतीय टीम के लिए बड़े अंतर से आज जीत ज़रूरी है। आप क्या संभावनाएँ देख रहे हैं भारत के सेमीफाइनल में पहुँचने की?
देखिए, सबसे पहले तो ये मैच हमको जीतना है और बड़े अंतर से जीतना है, क्योंकि हमारा नेट रन रेट अभी बहुत ही बेकार है।
जी।
इसको इम्प्रूव करने के लिए हमको दो तीन चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि हमारी किस्मत हमारे हाथ में नहीं है।
हम्म।
हमको अप, जो जितना हमारे बस में वो तो करना ही है कि एक बड़े मार्जिन से ये मैच जीता जाए और फिर ऑस्ट्रेलिया को भी हराया जाए। लेकिन अगर हम ये देखते हैं कि आ, कैसे न्यूजीलैंड जो हमारे साथ जो है और हम न्यूजीलैंड से काफ़ी बुरी तरह से हारे थे तो न्यूजीलैंड के साथ जो मैच था उसका उसका जो लॉस है हमको वो इतना भारी पड़ रहा है हमें कि न्यूजीलैंड के अब जो दो मैचेस जो हैं वो एक श्रीलंका के साथ है पाकिस्तान के साथ है जिनको वो आराम से हरा सकते हैं।
जी।
तो अगर हम ऑस्ट्रेलिया को हराते भी हैं तो तीन टीमें ऐसी रहेंगी जो कि एक लॉस और तीन विन के साथ होंगी आइडेंटिकल रिकॉर्ड होगा। उसमें नेट रन रेट अगर हमारा बेटर नहीं है तो हम तीसरे नंबर पे आ जाएँगे और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड क्वालिफाई कर जाएगी। तो हमें पहले ये भी सोचना है कि अगर न्यूजीलैंड एक मैच हारती नहीं है तब हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हमें एक ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को हराना है जो इतने सालों से वर्ल्ड कप में नहीं हारी है।
और उधर मेंस क्रिकेट की बात करें तो दिल्ली में भारत और बांग्लादेश की टीमों के बीच तीन ट्वेंटी ट्वेंटी मैच की श्रृंखला का दूसरा मैच इस समय चल रहा है और जो हमें जानकारी मिल रही है, एक गेंद बची हुई है 19 ओवर और पाँच गेंदें हुई हैं, बल्कि 20 ओवर हो गए हैं और नौ विकेट पर भारत ने 221 रन बनाए हैं। बांग्लादेश के लिए कितना मुश्किल रहेगा ये टारगेट?
आसान तो नहीं रहेगा क्योंकि देखिए पिच अच्छी है विकेट अच्छी है लेकिन जैसे मैं मतलब मैं ये उम्मीद उम्मीद कर रहा हूँ कि ड्यू नहीं आएगा you know like late night और बॉलिंग में क्योंकि हमारे पास वैरायटी अच्छी है और यंग टीम है, मेरे ख्याल से ये ये मैच क्योंकि 220 नॉर्मली 10 में से 9 बार नहीं बनते हैं, तो भारत फेवरेट है ये मैच जीतने के लिए।
जी। और उधर भारत के खिलाफ 16 अक्टूबर से होने वाली तीन टेस्ट मैच की श्रृंखला के शुरुआती चरण में केन विलियमसन भारत के मुकाबले जो होंगे टेस्ट मैचों में उसमें नहीं खेलेंगे। ग्रोइन की चोट के कारण उन्होंने अपना नाम जो है इस समय शुरुआती चरण से वापस ले लिया। सुनते हैं ये रिपोर्ट।
वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण इस श्रृंखला के लिए दोनों टीमों ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। भारतीय टीम के कुछ सीनियर खिलाड़ी इस सीरीज से पहले बांग्लादेश के खिलाफ ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज में नहीं खेल रहे हैं, तो उधर न्यूजीलैंड की टीम भी भारत दौरे के लिए पूरी तरह से तैयार है। अगले सप्ताह शुरू होने वाली सीरीज के शुरुआती चरण में कीवी टीम के सीनियर बल्लेबाज केन विलियमसन अपनी ग्रोइन इंजरी के कारण नहीं खेल पाएंगे। उनके कवर के तौर पर मार्क चैपमैन को न्यूजीलैंड की सत्तर सदस्यीय टीम में शामिल किया गया है। उनको करियर का पहला टेस्ट खेलने का मौका मिल सकता है। विलियमसन को श्रीलंका के खिलाफ गॉल में दूसरे टेस्ट के दौरान चोट लगी थी। उन्हें पूरी तरह से ठीक होने में समय लगेगा। न्यूजीलैंड टीम मैनेजमेंट ने विलियमसन को लेकर जोखिम लेने की जगह कुछ और आराम देने का फैसला किया है। सीनियर बल्लेबाज मिचेल ब्रॉसवेल को बेंगलुरु में होने वाले पहले टेस्ट के लिए टीम में जगह मिली है। स्पिनर ईश सोढ़ी दूसरा और तीसरा टेस्ट मैच खेलेंगे। टिम साउदी के टेस्ट टीम की कप्तानी छोड़ने के बाद इस दौरे पर टॉम लाथम टीम का नेतृत्व करेंगे। दोनों टीमों के बीच पहला टेस्ट मैच बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर 16 अक्टूबर से होगा, जबकि दूसरा मैच 24 अक्टूबर से पुणे में खेला जाएगा। तीसरे और अंतिम टेस्ट मैच में दोनों टीम मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में 1 नवंबर से आमने सामने होंगी। मुकेश कुमार, स्पोर्ट्स can.
Dubai में आज जारी आईसीसी ट्वेंटी ट्वेंटी रैंकिंग में तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह ने शीर्ष दस में जगह बना ली है। वह आठवें नंबर पर पहुंच गए। सुनते हैं रिपोर्ट।
अर्शदीप को 2020 क्रिकेट में लगातार अच्छे प्रदर्शन का तोहफा मिला है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की रैंकिंग में गेंदबाजों की सूची में वे लंबी छलांग लगाकर सोलहवें से आठवें पायदान पर पहुंच गए हैं। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज अर्शदीप ने पिछले रविवार को ग्वालियर में बांग्लादेश के खिलाफ पहले 2020 मुकाबले में 14 रन देकर तीन विकेट लिए थे। इससे वे 642 रेटिंग तक पहुंच गए हैं। टॉप टेन में शामिल वह एकमात्र भारतीय गेंदबाज हैं। इस मैच में 16 गेंद में पांच चौकों और दो छक्कों की मदद से नाबाद उनतालीस रन की पारी खेलने वाले हार्दिक पांड्या बल्लेबाजों की सूची में सात पायदान ऊपर साठवें स्थान पर पहुंच गए हैं। इस शीर्ष भारतीय ऑलराउंडर ने 26 रन देकर एक विकेट भी चटकाया।
और ऑलराउंडरों की सूची में चार पायदान ऊपर तीसरे स्थान पर जगह बना ली है। बल्लेबाजों की सूची में सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल एक पायदान फिसलकर पांचवें स्थान पर आ गए हैं। जायसवाल बांग्लादेश के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी मैच की श्रृंखला के लिए भारतीय टीम का हिस्सा नहीं है। स्पोर्ट्स स्कैन के लिए करिश्मा राय।
और जूनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप के फाइनल में मेजबान झारखंड का मुकाबला मध्य प्रदेश से होगा। रांची में झारखंड ने आज हरियाणा और मध्य प्रदेश ने ओडिशा को हराकर फाइनल में जगह बनाई। सुनते हैं ये रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश और ओडिशा का सेमीफाइनल मुकाबला कांटे का रहा। दोनों में से कोई भी टीम हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। दोनों टीमों ने फाइनल में पहुंचने के लिए अपनी जान झोंक दी। मैच का पहला गोल ओडिशा की बहाला सुरेखा ने किया, लेकिन उनकी अखुशी ज्यादा देर तक कायम नहीं रह सकी। स्नेहा पटेल ने मध्य प्रदेश के लिए पहला गोल किया और मैच को बराबरी पर ला दिया। इसके बाद दोनों टीमें बढ़त बनाने के लिए जूझती रहीं और पूरा जोर लगा दिया। यह अलग बात है कि निर्धारित समय तक मुकाबला एक एक की बराबरी पर रहा। बारी आई शूटआउट की, जहां मध्य प्रदेश की टीम भारी साबित हुई और मैच को पाँच चार से जीतकर फाइनल में जगह पक्की की। उधर झारखंड ने हरियाणा को दो एक से मात देकर खिताबी भिड़ंत में स्थान पक्का किया। झारखंड के लिए रोशनी ने सातवें और पार्वती टोपनो ने तिरालीसवें मिनट में गोल कर दो शून्य से आगे कर दिया। हरियाणा के लिए कप्तान नंदिनी ने अट्ठानवे मिनट में एक गोल कर हार के अंतर को कम किया। उनकी यह कोशिश टीम को फाइनल तक पहुंचाने में सफल नहीं हो सकी। अब फाइनल में घरेलू समर्थकों के बीच झारखंड का पलड़ा भारी है। देखना होगा कि मध्य प्रदेश इस दबाव को झेलकर खिताबी मुकाबले में किस तरह की हॉकी का प्रदर्शन करती है। Neha Goswami, sports scan.
चलते चलते कुछ और खबरें। लक्ष्य सेन और किरण जॉर्ज फिनलैंड के वांता में चल रही आर्कटिक ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के मेन सिंगल्स के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। चेन्नई में भारत की अंडर 19 टीम ने आज दूसरे अनौपचारिक क्रिकेट टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया की अंडर 19 टीम को पारी और 120 रन से हरा दिया। ईशान किशन को झारखंड रणजी टीम की कप्तानी सौंपी गई है। झारखंड राज्य क्रिकेट संघ जेएससीए ने आज सत्र 2024-25 के लिए टीम घोषित की और अब घड़ी की सुइयां कह रही हैं कि आज के हमारे स्पोर्ट्स कैन कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है। तो राकेश जी स्टूडियो में आने के लिए हमसे बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया धर्मेंद्र।
दोस्तों, आपसे फिर होगी मुलाकात नई खेल खबरों के साथ। मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।